पाँच साल पहले अनुज ने अनुपमा में कमियां निकाल कर सवाल पूछकर उसे खुद से दूर किया, लेकिन आज पाँच साल के बाद जब आई सर पे मुसीबत, जब पता चला कि जिनके साथ शादी करने जा रहे हैं श्रुति मैडम, वो भी बीमार हैं, हालत में नहीं है, आद्या की तबीयत ठीक करने में उसकी हेल्प नहीं कर सकती, तो वो अनुपमा से हेल्प लेने चला गया और अनुपमा महान देवी बनने के चक्कर में एक बार फिर से अपनी ज़िंदगी में नई मुसीबत बुला चुकी हैं, क्योंकि यहाँ पर श्रुति बीमार होने के बावजूद भी जानबूझकर पानी ले रही हैं और गिर रही हैं और अब अनुपमा उन्हें बेड पर लेटाने आई हैं, तो वो आद्या कह रहे हैं कि ये सब आपकी वजह से हो रहा है, आप कोई भी चीज़ सीधी नहीं कर सकती, सब चीज़ें आप बिगाड़ देती हो। अब अनुपमा यहाँ पर आद्या की इन सारी बकवासों को भी सुन रही है और आद्या को यहाँ पर कंसोल भी कर रही है और मन ही मन वो सोच रही है कि आद्या के पैनिक अटैक के बारे में सोचा तो था, लेकिन ये इतना वर्स्ट हो जाएगा ये नहीं पता था। तो अब आगे क्या होगा देखना होगा बेहद खास।